मैं बोलती हूँ ना कि सर्दियों के मौसम में खाने का कुछ मज़ा ही कुछ और है। जितना भी डिश हो, वो सारे खाने में अच्छे लगते हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये मेरे हाथ में क्या है? तो जी हाँ आज मैं बनाई हूँ सुबह सुबह बेसन का लड्डू, जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं रख दी हूँ कढ़ाई और सुबह का सात बज रहा है और मुझे बनाना है प्रसाद, क्योंकि आज है बृहस्पतिवार, जो मैं व्रत हूँ साईं बाबा की, और मुझे प्रसाद मंगाने में कभी कोई रहता है घर पे, कभी नहीं रहता है तो मैं प्रसाद के लिए बेसन का लड्डू ही मंगवाती हूँ प्रसाद चढ़ाने के लिए। तो यहाँ पाव भर मैं बेसन डाली हूँ और घी आधा चम्मच, जी हाँ आधा चम्मच घी डाली हूँ। अब मैं इसको ऐसे ही दो से चार मिनट तक ऐसे धीम आंच में मैं खूब अच्छे से भूनूँगी, ताकि ये बेसन का कच्चापन ना रहे। और जो मैं बनाने वाली हूँ बेसन के लड्डू तो उसमें सबसे ज़्यादा भूनना रहता है बेसन को, कि आप जितना ही आराम से इसको अच्छे से भूनते हो अच्छे से। और ऐसा नहीं है कि इसमें पानी पड़ेगा, पानी बिल्कुल ही नहीं पड़ता है बेसन के लड्डू में। और मार्केट वाले बेसन के लड्डू में पानी हल्का फुल्का डालते हैं, मगर हम घर पे बना रहे हैं तो इसमें बिना पानी डाले ही एक परफेक्ट बेसन का लड्डू हम घर पे ही अच्छे तरीके से तैयार कर सकते हैं। और प्रसाद के लिए तो बिल्कुल। और हाँ, जिसको बेसन की लड्डू ना पसंद हो मेरी तरह, वो एक बार बनाएंगे तो आप दोबारा कहेंगे ना कि हमको तो डेली बनाना है। तो जी हाँ, मुझे भी बेसन के लड्डू प्रसाद पसंद नहीं है, मगर प्रसाद कौन नहीं खाता, सबको पसंद है। मगर आज की ये रेसिपी आप देख रहे हो मेरे चैनल पे, तो आप हमेशा के लिए इसका फेवरेट बन जाओगे कि नहीं भाई, ये तो सारी मिठाइयों से भी अच्छी है। तो जी हाँ, हम बेसन को हल्का हल्का भूनते जा रहे हैं और उसमें थोड़ा थोड़ा करके घी डालते जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि घी इसमें नहीं लगती है, घी पड़ती है, मगर अब होता है, देखिए आप चाहो तो ऐसे ही अब इतना हो गया है तो इसी कलर में आप बांध सकते हो लड्डू, और ये बांधने के लिए तैयार हो गया है। ऐसा नहीं कि मगर हमको इसको अभी भी कुछ हलवे के स्टाइल में करना है, ताकि बोले हैं ना कि जिसको पसंद नहीं है वो भी पसंद करने लगेगा। तो जी हाँ, बिल्कुल कुछ मुझे इस तरह के अंदाज में पूरा हलवा की तरह मैं बना ली हूँ इसको, बेसन को। और ऐसा नहीं कि आप जो पहले दिखाई हूँ कि नहीं बना सकते, उसमें भी आप परफेक्ट मार्केट जैसे वाइट निकाल सकते हो। तो उसी अंदाज में जिसको पसंद हो तो वैसे, और जिसको मेरे तरह पसंद है तो बिल्कुल आप बनाइए और हमेशा के लिए आपका फेवरेट बन जाएगा। ये है कि आप जितना बेसन का बनाना चाहते हो उसी हिसाब से आप अपना मैनेजमेंट कर सकते हो। और इसमें मैं चीनी नहीं डाली हूँ, क्योंकि चीनी हमको इसमें जितने भी बेसन के लड्डू बनाते हैं उसमें चीनी पाउडर वाली डाली जाती। तो मैं यहाँ पे चीनी घर पे ही ग्राइंड की हूँ और देखिए अपने अंदर, और देख के मत सोचिए कि इतना कम बेसन है और इसमें जी हाँ पिसी हुई चीनी थोड़ा सा ही रहता है, मगर वो ज़्यादा दिखता है कि हाँ ज़्यादा है। तो मेरे लड्डू के हिसाब से परफेक्ट है, कोई इसमें ये नहीं है कि मीठा है या कुछ है। तो मैं खूब अच्छे से इसको मिला ली और खूब अच्छे से मिलाने के बाद कुछ इस तरह दिख रहे हैं। आप जिसको चने का बेसन पसंद है, हलवा, सॉरी हलवा पसंद है, वो कुछ इस तरह खा लेते हैं वो भी। और क्योंकि इसमें खूब सारी मतलब अपने हिसाब से ऐसा नहीं है कि ज़्यादा घी भी डालना पड़ता है आपको, आधी कट जैसे गिन के आप दस चम्मच जितना आपका चम्मच हो उसी हिसाब से मैनेजमेंट कर लीजिए। आप डालिए और थोड़ा थोड़ा बोले हैं ना कि थोड़ा थोड़ा डालते जाइए, आप भूनते जाइए। एक बार बनाएंगे तो आपको समझ में आ गया। मेरा तो लड्डू हो गया है सारा तैयार, क्योंकि ये मेरे पूजा करने का टाइम का, और इसी में से मैं प्रसाद चढ़ाऊँगी अपने भगवान जी को। तो मेरा लड्डू तो परफेक्ट बन गया। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा और ज़्यादा ना करिएगा तो थोड़ा बनाइएगा।